इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि इंदौर से कांग्रेस प्रत्याशी अक्षय कांति बम नामांकन वापसी के आखिरी दिन bjp के पाले में जा बैठे। ठीक वैसा ही हुआ जैसे कांग्रेस के साथ सूरत में हुआ था। इंदौर के कांग्रेस प्रत्या, प्रत्याशी अक्षय कांति बम के bjp में ज्वाइन करने के पीछे की कहानी बड़ी दिलचस्प है, क्योंकि वो bjp ही नहीं बल्कि स्थानीय कांग्रेसियों की तरफ से भी प्रेशर का शिकार हो रहे थे। देखिए कैसे मंत्री कैलाश विजयवर्गीय ने उन्हें bjp ज्वाइन करवाई तो वहीं वो bjp नेताओं के साथ खाना खाते भी दिखे। इस सब के बीच कांग्रेस प्रत्याशी के bjp में जाने पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने जमकर प्रदर्शन किया और नारेबाजी की। देखिए तो किस तरह से आप देख सकते हैं कि bjp ज्वाइन करने के बाद अक्षय कांति बम ने क्या कहा, सुनिए।
आप लोगों से सर्वप्रथम मैं माफी चाहूंगा कि मैंने अपना फोन सुबह ग्यारह बजे उठाया और आपसे मुखातिब होने इस समय पर आया, तो इसके लिए आप सबसे क्षमा याचना करता हूं। अपनी बात बड़े छोटे आ, मैं रखता हूं कि राष्ट्रहित की जागृति के लिए, देश प्रेम के संभाव के लिए, हमारे सनातन धर्म के पूरे विश्व में प्रचार के लिए, एक संपूर्ण और अच्छा श्रेष्ठ भारत के लिए, हर वर्ग के विकास के लिए और समाज के, हमारा जो सनातन धर्म है उसके जो ध्वजारोहक है हमारे आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में एक भारत श्रेष्ठ भारत के लिए। और मेरा यहाँ से सबका कहना है कि आदरणीय नड्डा जी, आदरणीय अमित शाह जी और हमारे यहाँ के मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री आदरणीय मोहन यादव जी, हमारे जगदीश देवड़ा जी, हमारे कैलाश विजयवर्गीय जी, इन सब के विजन के लिए, इन सब के परिश्रम के लिए मैंने मंजिल पे चलना जरूर शुरू करा था, बस थोड़ा सा रास्ता बदला है। जिस रास्ते पे राष्ट्रभक्ति के लोग हैं, जिस रास्ते पे स्वयं के लोग हैं, जिस रास्ते पे दलित लोग हैं, जिस रास्ते पे पिछड़ों के लोग हैं, जिस रास्ते पे जैनी है, बस अब उन सबके साथ चलना शुरू करा है।
अक्षय की बहुत तारीफ करूंगा क्योंकि जिस साहस के साथ वह काम कर रहा था और काम करते करते bjp में आ गया। मैंने क्या उसका अक्षय की जगह मैं होता तो मैं तो ऐसा नहीं कर सकता जो अक्षय ने किया। बहुत साहसी है और दृढ़ इच्छा शक्ति, इच्छा शक्ति दृढ़ है कि यार हमको ये करना है, मतलब करना है। तो आज उनके भारतीय जनता पार्टी पे प्रवेश पर मैं उनका अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ।
हम सुनते थे बिहार में कि बूथ कैप्चिंग हो जाता है, पेटियां लूट ली जाती है। हम फिल्मों में देखते हैं ऐसे प्रत्याशी को लूट लिया, मतलब ये क्या मैसेज है? ये मैसेज क्या है? ये मैसेज ये है कि हम लोकतंत्र को मानते ही नहीं। हाँ, जो अंदेशा है देश को कि तानाशाही की ओर देश जा रहा है।
इससे पहले देखिए कैसे कांग्रेस प्रत्याशी अक्षय कांति बम ने अचानक नामांकन वापस लेकर सभी को हैरान कर दिया।
इंदौर लोकसभा सीट पर खेला हो गया। congress प्रत्याशी अक्षय कांति बम ने अचानक नामांकन वापस लेकर सबको हैरान कर दिया। उन्होंने नामांकन ऐसे समय में वापस लिया जब नाम वापसी का आखिरी दिन था। देखिए कैसे congress प्रत्याशी अक्षय कांति मंत्री कैलाश विजयवर्गीय और bjp विधायक रमेश मेंदोला के साथ फॉर्म वापस लेने कलेक्टर कार्यालय पहुंचे और नामांकन वापस लेकर congress के लिए सारे दरवाजे बंद कर दिए। यानी साफ है कि इंदौर से bjp प्रत्याशी शंकर लालवानी की जीत तय है।
संजय जी, आज जिस तरह से congress पार्टी को एक जोरदार झटका लगा है, congress के प्रत्याशी रहे अक्षय बम ने आज भाजपा पार्टी ज्वाइन कर ली है और नामांकन वापस लिया है।
हमारे अक्षय बम जी ने आज congress पार्टी के ऊपर जो इतना बड़ा बम गिराया, उस बम से congress पार्टी बिल्कुल खत्म हो गई है, मैदान में कोई बचा नहीं है। क्योंकि इसके पहले आपने देखा होगा कि इंदौर के जितने भी कार्यकर्ता पच्चीस तारीख के तो आदरणीय सी एम साहब के नेतृत्व में हम लोगों ने भाजपा ज्वाइन करा दी थी, परंतु आज अक्षय भाई का जो बम गिरने से जितने वरिष्ठ नेता उनके ऊपर बम गिर गया और अक्षय भाई आज भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करने से आज भारतीय जनता congress के अंदर कोई बचा नहीं है।
नामांकन वापस लेने के बाद मंत्री कैलाश विजयवर्गीय और विधायक रमेश मेंदोला के साथ अक्षय कांति बम ने bjp ज्वाइन कर ली। कैलाश विजयवर्गीय ने इस मौके पर एक सेल्फी अपलोड की है। सेल्फी के साथ उन्होंने लिखा कि इंदौर से congress के लोकसभा प्रत्याशी अक्षय कांति बम का प्रधानमंत्री मोदी, राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा, मुख्यमंत्री मोहन यादव और प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा के नेतृत्व में bjp में स्वागत है। फोटो में विजयवर्गीय और अक्षय कांति कार में बैठकर मुस्कुराते नजर आए। दावा किया जा रहा है कि अक्षय कांति पहले से ही bjp के संपर्क में थे। एक होटल में नाम वापसी की पूरी स्क्रिप्ट तैयार की गई। फॉर्म वापसी के लिए bjp विधायक रमेश मेंदोला के साथ अक्षय को भेजा गया, जबकि विजयवर्गीय खुद बाहर डटे रहे। नाम वापसी के इस पूरे घटनाक्रम के बाद bjp ने सोशल मीडिया के जरिए congress पर तंज कसा और लिखा, congress मुक्त भारत। वहीं पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा, congress नेताओं का विश्वास मोदी जी और bjp पर है। congress उम्मीदवारों का भरोसा भी अब उनकी पार्टी में नहीं है।
उनका विश्वास अब मोदी जी में है, भारतीय जनता पार्टी में है। विकास के लिए और जन कल्याण के लिए और अपने देश को आगे बढ़ाने के लिए। congress की हालत ये हो गई कि अब उम्मीदवार भी नहीं रहना चाहते। कुछ तो शर्मा शर्मी में बने हैं, लेकिन इंदौर के उम्मीदवार ने आज भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली। अब ये congress है कि जिसके उम्मीदवार का भी भरोसा अब congress में नहीं है।
इधर इस धोखे से congress में नाराजगी है। देखिए कैसे इंदौर में congress नेता आला कमान को कोसते नजर आए।
संघर्ष करने वाले लोगों को टिकट दिया जाए। मैंने भी टिकट मांगा था लोकसभा का और congress के कई लोगों ने, जमीनी कार्यकर्ताओं ने मांगा था, मगर पार्टी ने हमारे जैसे कार्यकर्ताओं के अनदेखी करके पैसे देखकर ऐसे व्यक्ति अच्छे हमको टिकट दिया। हमको पूर्व में ही जानकारी थी कि ये नाम वापस ले लेगा।
नामांकन वापसी के बाद bjp में आते ही अक्षय कांति बम के घर के बाहर सुरक्षा बढ़ा दी गई है।